हेलो फ्रेंट्स आपको टाइटल देखके समझ में आ गया होगा कि आज हम बात करने बाले हैं अरच्छण पर तो आज हम बात करेंगे अरच्छण क्या है क्या 50% से ज़्यादा अरच्छण दिया जाना चाहिए बाकी जो 50% आरच्छण है वो किसके लिए है और अभी अभी सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में क्या निरदेश दिये हैं आरच्छण के उपर तो आप देख सकते हैं जो कि सुप्रीम कोर्ट ने निरदेश दिये थे 1922 में इंद्रा साहिनी केस में कहा गया था तो कौन से केस में कहा गया था 1922 के इंद्रा साहिनी केस में तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि सिर्फ 50% आरच्छण होना चाहिए तो जो आरच्छण है वो 50% होना चाहिए तो देखते हैं जो कि महाराश्ट में मराथा समुदाय आंसन कर रहे थे कि उन्हें आरच्छण चाहिए जिससे की महाराश्ट सरकार द्वारा एक आयोग बनाया गया था जिस आयोग का क्या नाम था तो गायकबाड आयोग नाम था उस आयोग का और गायक बाढ़ आयोग की सिपारिस पर मतलब गायक बाढ़ आयोग जो थी उन्होंने सर्वे किया और उन्होंने देखा कि महराष्ट में मराठा समुदाय को अरच्छण दिया जाना चाहिए जिससे कि महराष्ट में 12% अरच्छण किसको दिया गया मराठा समुदाय को और टोटल महराष्ट में जो 50% था 50% मतलब 50% और प्लस 12% तो टोटल लगभग 62% के लगभग अरच्छन हो गया कहा महराष्ट में इसके बाद बात करें कि जो की 50% को क्रास कर रहा था तो यहाँ पे आप सुधा लेजे जो की 50% जैसे जो की कहा गया था इंद्रा साहिनी केस में कि आप 50% से ज़ादा राच्छन नहीं दे सकते तो जो 62% है वो कहा गया था लेकिन Supreme Court में ये भी कहा गया है कि एक विषयेश परिस्थिती में आप 50% से ज़ादा राच्छन दे सकते हैं तो अपन देख लेते हैं कि आरच्छन मतलब आरच्छन क्या है तो भारत में कितना कितना आरच्छन दिया जाता है तो भारत में आरच्छन दिया जाता है अनुसूची जाती अगर SC की बात करे तो SC के लिए 15% रिजर्वेशन है आप देख सकते हैं और अनुसूची जन जाती के लिए ST के लिए 7.5% अरच्छण है मतलब 7.5% और अन पिछड़ा बर अगर OBC के लिए बात कए तो OBC को 27% का रिजर्वेशन दिया गया है जो कि हर राज में अलग-अलग है तो थोड़ी आगे पीछ हो जाएगा जो कि कुछ राज में विसेश परिस्थिती में जादा भी रच्छण दिया गया है जो कि total अरच्छण होता है 49.5% तो अब देख सकते हैं और लगभख 50% तो बात आती है कि किया 50% अरच्छण जब दिया जाता है और बाकी का 50% अरच्छण कहां जाता है तो बाकी का 50% आरच्छण जनरल के लिए होता है तो आप ध्यान रखेंगे कि जो जनरल केटेगरी के लिए होता है 50% आरच्छण तो क्या सिर्फ जनरल केटेगरी में सिर्फ जनरल आ सकते हैं तो ये नहीं दोस्तो ऐसा नहीं हो सकता जनरल केटेगरी में सब लोग आ सकते हैं मतलब से फाम भर सकते हैं OBC भाले भी जनरल में जा सकते हैं तो उनके लिए इसके लिए कोई दिक्कत नहीं होता है तो आप जहान रखेंगे इसके बाद बात करते हैं कि आगे क्या था जिससे महाराष्ट में 12% आरच्छन मराथा को दिया गया मतलब ये जो था गायकवाड कमेटी ने रिसर्च किया और उन्होंने बताया कि ठीक है 12% आरच्छन मराथा को देना चाहिए जिससे कि दे दिया गया और 62% आरच्छन हो गया जो कि 50% को क्रास कर रहा था जिससे कि मुंबई हाई कोर्ट में याचिका दायर किया गया जिनको मतलब जो की 50% आरच्छन के अंदर आ रहे थे उन्होंने याचिका दायर किया कि जो कि महाराष्ट में अरच्छण है 62% क्रास कर रहा है तो इसके बाद मुंबई हाई कोर्ट ने उसका मतलब पूरा पूरी तरीके से गायकबार कमिशन की रिपोर्ट का पूरी तरीके से उन्होंने याचिका को देखा जाच करके मतलब सुप्रीम कोर्ट ने सही कहा कि ठीक है कोई बात नहीं है यहाँ पे मराठा को अरच्छण दिया जाना सही है इसके बाद उन्होंने अपना जो मुकदमा था वो कहां पे दायर किया तो उन्होंने अपना मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में दर्ज किया और तो Supreme Court का अभी अभी result आया है जो कि महाराष्ट में मराथा समूद आया के उपर तो आप देख सकते हैं कि जो कुछ Supreme Court ने उसको मतलब रद कर दिया Supreme Court का कहना है कि जो इंद्रा साहनी केस में 50% का अरच्छन दिया गया है तो आप किसी भी condition में आप 50% को cross नहीं कर सकते मतलब आप कुछ भी कर लिजे आप सिर्फ 50% reservation ही दे सकते हैं तो आप ये देख सकते हैं कि Supreme Court ने इसको अभी मतलब खारिज कर दिया है तो अब इससे संबंधित doubt देख लेते हैं कि इससे संबंधित क्या-क्या doubt है कि जैसे कि अभी तो मान लिजे जो महाराश्ण में 62% आरच्छड मराठा को दिया गया था लेकिन मान लिजे जो उस टाइम पे जिनों को जाब मिली है या तो सरकारी संस्थानों में उनका चैन हुआ है जैसे कालेज में चैन हुआ है तो क्या उनको निकाल दिया जाएगा तो आपको ध्यान रखना है कि उनको मतलब सुप्रीम कोट ने एक निर्देश दिया है कि उनको अभी निकाला नहीं जाएगा मतलब जिनोंने भी अभी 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 मतलब इसके पहले जो मराठा समदा है 12% मतलब कोई भी पोस्ट में है कुछ भी है तो उनको निकाला नहीं जाएगा लेकिन अपसे ये नियम लागू होगी और वहां पे मराठाओं को जो 12% अरच्छन है वो नहीं दिया जाएगा तो आपको ध्यान रखना है कि जो 12% अरच्छन है वो नहीं दिया जाएगा और पूराने लोगों को निकाला भी नहीं जाएगा तो देख सकते हैं आज के लिए इतना ही दोस्तों तो आप अपना खयाल रखिए स्वास्त रहिए और जो की हमारे मेरा सेकेंड वाला वीडियो था इससे पहले वाला वीडियो जो की COVID-19 से समधी डाउट का था उसमें देख सकते हैं जो की महंद्र सोलंकी जी का बहुत थैंक यू रोहिज जी भाई की यह देख सकते हैं यह लिखें हैं भाई की बर्किंग योर वीडियो ज भेरी गुड मतलब वन डे वन डे योर वीडियो ज बारल दैन चैनल ग्रूप सो कंटिन्यू हर्ड बर्किंग तो थैंक यू रोहिज जी के लिए और आप दोस्तों ठीक है आप प्रापर स्वस्त रहें और अपना ख्याल रखें धन्यवाद जैहिंद